यानि के इतनी जरूरत है इस टम दुनिया को इंडिया के वीट की और आप कह रहे हैं वहां का अगरी कल्चर सिस्टम नहीं ठीक देखें जी जो मैं बात ने कहा रहा हूं ना यह आप जाकर चेक करिए का मैं अपने पास है कोई बात ने कहा रहा है लैट्स आपको लाग रहा ह है और अगर शबाश श्रीफ वहां चले जाते हैं इंडिया में तो हमें कोई गर्द नहीं है में यह तरफ से वह बाहर में चला जाएं लेकिन हम एक्क्रामिकली नीचे जा रहे हैं अगर बात की जाए एजूकेशन सेक्टर की बात की जाए अगर किसी भी फिल्ड़ की बात इंडिया के प्राइमनिस्टर नरिंदरमोधी पाकिस्तान में एक साल के लिए प्राइमनिस्टर बांचे चीए यह है अगर सिधाद श्रीफ पैस्वर स्वासृट में तो हमें कोई गर्ज निया में ही तरफ से वह बहार में चला जाए आखिर 어ुज अबनाव इहांद जयाद प्रवाइट करें तो हमारे लिए बहुत बैसी जरू का विवाज बहुत बवात है जबत अ क्माम यूसम यूसफा आज का मेरा सौल ये कि अगर एक मसाल है के प्रायम निस्टर नरिंदर मौदी जो कैंदिया प्रायम निस्टर बाइल बंजें और यहां से श्वाज श्रीफ थाब इंदिया बाइली आए. ऐसा नहीं होना चाहिए अगर हो जाता है ऐसा होना भी नहीं चाहिए वो बता क्यूँ कि वो काफर है हम लोग मुसलमाने मुसलमान को काफर कहना भी गुना है जिसको अला इज़त दे उसकी इज़त करो बस ठीक है वो तो बार ठीक है अला ने जिसको इज़त दी है वो तो अला साब को मुसलमानों को भी इज़त देता है यह तो नहीं है किसी एक को इज़त मिलती है मुद्दी की बड़ी इज़त है दुनिया में लेकिन एक मसाल है अगर वो बन जाता है तो कोई तबदीली आएगी यहां पर महंगाई काम होगी या नहीं जलम ही जलम होगा यहां पर अच्छा और अगर शिबाज श्रीफ वहां चल जाते हैं वहां के हला ठीक होंगे हाँ बिल्कुल होंगे वो कैसे तो फिर यहां के क्यों नहीं वो ठीक कर पारे वो पता है कि अधर हमारे मुसल्मान है न बेटे वो तो है मैं कह रहा हूँ आपने कहा अगर वहां के वो था यहाँ तो पती भी भी हो तो तो तब तर धीक होना हला थे तीसर पर लीटर भी हो तो तब दुनिया ने रहोना है यानि हमारी आदत बन गई है जिसको अल्ला इज़गा दे उसकी इज़ग्सित करनी चाहिए मैं तो वो मोदी साब को इज़त मिली है तो हमें भी उसकी इज़त करनी चाहिए उनकी उधर इज़त है इधर नहीं है तो शबाज शरीव साब की इधर इज़त है या नहीं है इन्शाला है क्यों नहीं है अच्छा मोदी ऐसा क्या करता है जो आपको उन पर गुसा है वो मुस percent रह गया है बाकी सारे बाग गए या किदर गए इसका मतलब है यहां पर भी उन्हें वो right नहीं मिले तो यहां से चले गए ना फिर ऐसे है वो भी कह सकते हैं यहां के वजीरियाला कोई ऐसा बंदा नहीं है जो हमारे जुम करे हिंदों पर गहर गहर मुस्लिम पर हम इसत करते हैं चले आपकी तो इतनी उमर है लेकिन मैं आपसे बहस भी नहीं करूंगा आप अपनी जगा ठीक ही कह रहे होंगे लेकिन थोड़ा बहुत आप देखिएगा जो पड़े लिखे आपके साथ उनसे पूछिएगा कि सिंध में हिंदू लड़की है ना जो उनको इसाथ फोर्स मेर हैं मैं लिखने का शुकीर हूं हूं लिखते रहते हिं पुछ काम और यह का मैं की है कि मेरा बीक है अगर अगे शल दो किसफन सही है वह पस्क है है फर्क लेकिन अगर यह लोग वहां जाते हैं तो फिर जो चेंजिंग यहां पर आई यहां पर आई यहां पर जाएगी मैं वैसे किसी एक को नहीं करूंगा हमारे जितने हमने पी पोलीटिशन से मैं सब की बात करूंगा तो मेरा ख्याल के लाव वैसे वी ओरर आई बात की जाए तो हम नीचे आ अफ्सोस वाली बात है हमारे लिकिन सच है बिल्कू सच माना चाहिए न्या में लोग सच को मांते हैं तो ही तरقी करते हैं और दूसरी बात यह कि अगर आप study की बात कर रहे हैं तो हमें मेरा ख्याल है कि यॉरप की तरफ एक तफ़ा देखना चाहिए कि उनके मुलक पे अंदर या उनके जितने भी मुमालिक हैं वहां पर education को किसना प्रमोट किया जाता है और सबसे बड़ा जो factor मुझे यहां पर नदर आता है हमारे मुलक में वो यह है कि हमें बच्चों को शुरू से बताया ही नहीं जाता कि उनके अंदर कौन सी ability पाई जाती है जो जिस पे वो काम करके अपने आना वाला टाइम में वक्त से पहले stable हो सकते हैं तो मैंने जब थोड़ा सा study किया तो मुझे यह बड़ा comparison नदर आए कि हमारे स्कूलों में या हमारे education system में एसी activities होती तो जरूर हैं लेकिन उसकी कोई logic कितनी खास नहीं होती हमारा तो अभी स्लेबस ही वो पुराने वाला स्लेबस है जो कभी शायद घोरे ही बना गए थे स्लेबस और वही अभी तक हम पाड़ रहे हैं बिल्कुल अच्छा तो अब यह बताएं कि अगर वो आते हैं तो आपको लगता है यहां का system बेहतर हो जाएगा लेट स्पोज अगर आते हैं वो बात की बात है अच्छा उनका system अच्छा होगा या बुरा होगा देखें वो जैसे भी है ना लेकिन वो अपने मुलक को जो है ना शबाज श्रीफ की बात कारों अगर वो वहां पर जाते हैं तो शबाज श्रीफ साब उनके system को अच्छे तरीके से चला पाएंगे ये 22 करोड की अवाम और वहां एक अरब से ज्यादा लोग हैं तो मेरा ख्याल है कि मुश्किल है थोड़ा सा लेकिन experiment होना चाहिए अगर एक साल के लिए नरिंदर मोदी जो के इंडिया के प्राइम निस्टर है वो यहां के पाकिस्तान के प्राइम निस्टर बांजे तो क्या होगा सर जो बंदा मरजी प्राइम निस्टर बांजे हमें अपने म京 से घरज है लोगों के जूरियाद से घरज है वो यह मारे लिए फाइदा मन्द है जो हमारी जूरियात को पूरा कर सके अगर शबाश रीष साव आंके बन जाते हैं अब जाएंगी तो लोग इस तरह रहेंगे जिस तरह हमारा हाल है जो रात 12 बजे से हब तक लोगों का हाल हो रहा है जा हो रहा है लाइट नहीं आ रही है या पेट्रोल महेंगा होगे जुरूरियात की जिन्दगी है जिसे हमने रोज आना जाना है यूनिवर्स्टी और वापस घर जाना है तो आप खुदी देख लो आप जब पांप पे जाते हो जब आप रेड्स देखते हो आपको खुदी ब्लैट प्रेश लो हो जाते है तो हमारे मुलक की हलात को मिश्चत को कंट्रोल कर सके जो लोगों को स्पोर्ट कर सके जैसे इंडिया में कंट्रोल हो रहा है पाट्रोल डे बाडे कम हो रहा है इसके लावा वहां की एकॉनमी बेहतर हो रही है हेल्स सेक्टर बेहतर हो रहा है तो फिर इसका मदलब है मोदी तोड़ा पास आज़ें आप दूर जाते जाते है तो अगर च्भाज शरीफ साब प्राइम निसर इंधिया के बान जाते हैं आप आपको लगता है इंदिया और त्रक्की करेगा ज़िए सार पहले उनकी सिचुएशन तो इस टाम ठीक है, सिचुएशन तो हमारी नहीं ठीक, जी, उनकी सिचुएशन ठीक है, लेकिन हर चीज़ को टाइम देना चाहिए, जैसे आपने इमरान खान को साड़े तीन साल दिये हैं, उसका देखे हैं, उसकी कारकर्द की अभी तो इनके एक मंत हु नरींदर मोदी जो के इंडिया का प्राइम निस्टर है, वो यहां पाकिस्तान का प्राइम निस्टर बांजे एक साल के लिए, और शहबाज श्रीफ जो के यहां के प्राइम निस्टर हैं, वो इंडिया के प्राइम निस्टर बांजे एक साल के लिए, तो क्या चेंजिंग ऎंगा एगी अगर चेंजिंग के वाले से देखा जाए तो नडिनर मोदी की अपनी स्टैटेजी है शभाषी तो इन दोनों स्टैटेजी को लिहाथ से देका जी तो इंडिया में देखर उनके कहने की किया बात है उन्होंने प्राइमनिस्टर की है है थीत नहीं देखर ना एक बंदे की स्टेटेजी जो पहला इनकाम हो मइंडाय क्ना सब्सक्राइब सकते है आपको क्या लगता है कि नरिंदर मोटी मैं एक आप पहां पर एचा काम नहीं कर रहेlyn भे कोई आगरी कल्टेर कि में तकमी बैगबून्ट सम्झी भी तीजう लेकिन उसके किसान उसके, राजी नहीं है, उसके कार्दकर्दगी से, वो इकिसानों के gworक उसको नहीं दे पाड़ा. आपको पता है जितनी इंडिया में सबसीटी मिलती है कसानों को और इसके लावा जितना इंडिया के वीट की अगर बात की जाए हम जो आई-एम-फ है आई-एम-फ का पता है आई-एम-फ रिक्वेस्ट कर चुक है इंडिया से के आप वीट की जो एक्सपोर्ट है वो बांद कर आज़रा होगे। मतलब यार यार यह तरिफ्कार रहा हैं को इ्पर मोट का रहे हैं फर्मोट नहीं का रहे हैं बस आपको बता रहा हैं और कंपैरिजन का रहा है। बनें कि हुए जो किसानipर सीख ख्यात्रियों ने जो के पूरी दुनिया को पता है कि यह चीज मैं भी करता हूं कि वहां पर उन्हों ने प्रोटेस्ट किया और काफी देर वह प्रोटेस्ट चला भी जो इसे वो मुझे इतना उस पर उनका में आजमी लेजन्स भी जिन्हों ने इस हवाले से भी बात उठाई थी हमें किसानों के कम उसके किसानों के रहा किंप बहुत बहुत बैडर ना अगर वो बात आ जाजए कि लास्ट तिर पे जो एक्स प्राइम मिनिस्टर उस पर बात कर लेते हैं कि वो जो महंगाई थी और अब जो महंगाई है सब उनी का सिला अगर आइम एफ से कर्ज लिया भी गया तो आप लास्ट त्री एर्स से जो इसका टने ओड़ा है इमरान खान साब का वो देख लें और उसे पहले आइम एफ की जो कर्ज की रखम है वो देखें वो रेशो दूसरे एक साइट पे जारी है मैंने एक जर्नल क्वेस्टन किया है आम अवाम की आम पब्लिक की राए ले रहा हूं कि अगर